हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में भी जनरल नॉलेज के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो एंड तक देखनी है, हर एक क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखना है। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन है, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुच्छेद 21। अनुच्छेद 21 में प्राण और दैहिक की स्वतंत्रता दी गई है, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अनुच्छेद 23 में दिया गया है बाल श्रम निषेध और मानव तस्करी, ठीक है। अनुच्छेद 25 इसका संबंध है धर्म की स्वतंत्रता से, इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 18 इसमें दिया गया है उपाधियों का अंत, ठीक है। तो ये चारों ऑप्शन हमने कवर किए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि वायुमंडल न हो तो पृथ्वी से आकाश किस रंग का दिखाई देगा? तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, काला। यदि हमारे बीच और आशा आकाश जो होता है उसके बीच में वायुमंडल न हो तो हमें जो आकाश होगा वह काला दिखाई देगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई खेल पहली बार कहाँ आयोजित हुए थे? तो एशियाई खेल सबसे पहले आयोजित हुए थे नई दिल्ली में, तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। और 1951 में पहली बार एशियाई खेलों का आयोजन हुआ था, ठीक है, नई दिल्ली में। एशियाड खेल भी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन परत क्या अवशोषित करती है? देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो ओजोन परत है ये अवशोषित करती है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को, ठीक है। तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। पराबैंगनी किरणें या अल्ट्रावायलेट किरणें भी इनको बोलते हैं, ठीक है। ये बहुत ही हानिकारक होती है। यदि ये डायरेक्ट पृथ्वी पर आए तो हमें त्वचा संबंधी, कैंसर संबंधी खतरनाक बीमारी हो सकती है। तो ओजोन परत क्या करती है, सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है। तो ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु की गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा को क्या कहा जाता है? सो फ्रेंड्स को कहा जाता है यांत्रिक ऊर्जा। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, यांत्रिक ऊर्जा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 20 अगस्त को। 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है और ये मनाया जाता है राजीव गांधी के जन्म दिवस पर, ठीक है, 20 अगस्त को। तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। और 21 जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को और 20 अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है राजीव गांधी के जन्म दिवस पर। नेक्स्ट, राष्ट्रीय खेल दिवस किन की याद में मनाया जाता है? देखिए राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को और ये मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद की याद में। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुविले आश्रम कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स ये आश्रम है पुडुचेरी में। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? देखिए भारत में सबसे ज़्यादा जिप्सम का जो उत्पादन होता है वो राजस्थान में होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा राजस्थान, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद में वर्णित किया गया है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा? देखिए ये बात की गई है अनुच्छेद तिरसठ में। अनुच्छेद अनुच्छेद तिरसठ के तहत भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एक और अनुच्छेद है, अनुच्छेद इकसठ, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग लाया जाता है, अनुच्छेद इकसठ के तहत। अनुच्छेद बावन में जो है राष्ट्रपति पद का प्रावधान दिया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। तो ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने यहाँ पर कवर किए, इंपॉर्टेंट थे। आशा करता हूँ आपकी समझ आ गए होंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।